नमस्ते दोस्तों, मैं shreyas Badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम daily current affairs से 30 जनवरी 2024 के current affairs को पढ़ेंगे। इसका सोर्स होगा PIB, the Hindu, the Indian Express. उसी के साथ साथ अगर आप इस वीडियो लेक्चर का पीडीएफ चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड की है उस टेलीग्राम चैनल के, उस टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक कीजिए, उसे ज्वाइन कीजिए और आपको daily पीडीएफ current affairs के मिलते रहेंगे। ये जो करंट अफेयर होगा ये आपके UPSC, PSC, SSC, bank, defence, railway हर एग्जाम के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा और इसके एंड तक बने रहिएगा क्योंकि हम एंड में एमसीक्यूज़ की भी प्रैक्टिस करने वाले जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होंगे, जो इसी करंट अफेयर से रिलेटेड होंगे। तो चलिए आज के लेक्चर की शुरुआत करें। सो, जो हमें सबसे पहला करंट अफेयर देखने मिल रहा है वो है सागरमाला प्रोग्राम को लेके, और इसका जो भी सिलेबस जाता है वो गवर्नमेंट स्कीम्स में जाता है। तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि रिसेंटली हुआ क्या है। रिसेंटली जो मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट, शिपिंग और वाटरवेज जो है वो 75 जो सेवेंटी फिफ्थ हमारा रिपब्लिक डे का परेड था उसमें एक टेबलेक्स उन्होंने लाया था। एक जैसे यहाँ पे आपको पता है कि परेड के वक्त टेबलेक्स चलते हैं, तो वैसा एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन दिखाया गया है सागरमाला प्रो, प्रोग्राम का। तो सागरमाला प्रोग्राम इसी कारण न्यूज़ में आ गया और हमें इसे पढ़ना ज़रूरी हो गया है। तो यहाँ पे बैकग्राउंड में जब हम जाते हैं तो ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जो कि आपका जो भी टाइम है, जो भी आपको ले, लाने ले जाने का टाइम है, जो भी कार्गो आप लाना ले जाना करोगे वो, या फिर जो भी हैंडलिंग होगी वो काफ़ी अच्छे से हो सकती है एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट के बीच में। पोर्ट यानी आपको पता है कि जहाँ पे शिप आना जाना करती है, तो एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट के बीच में काफ़ी अच्छे से आपके यहाँ पे हैंडलिंग हो सकती है, कार्गो जा सकता है। सागरमाला प्रोग्राम के बारे में अगर सबसे पहले पढ़ लेते हैं, सागरमाला प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया गया था हम कहेंगे ट्वेंटी फिफ्थ मार्च 2015 को यूनियन कैबिनेट ने इसे लॉन्च किया था। मिनिस्ट्री जिसके अंडर ये काम करता है वो है ministry of ports, shipping and waterways. उसी के साथ साथ इसका ऑब्जेक्ट वही है कि पोर्ट लेड डेवलपमेंट करना देश में, यानी देश में जो भी पोर्ट्स है जहाँ से शिप आना जाना करती है उसे कहीं ना कहीं हमें डेवलप करना है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे अगर हम जाते हैं तो हमें सबसे पहले पता चलता है कि नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान एनपीपी जो है उसके चलते इंडिया की जो कोस्ट लाइन होती है उसे डेवलप करने की यहाँ बात की जा रही है, और मैरीटाइम सेक्टर को, जो भी हमारी शिपिंग इंडस्ट्री है उसे कहीं ना कहीं हम चाहते हैं कि डेवलप करें, ऐसा हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा था फोर्टीन अप्रैल 2016 को जो मैरीटाइम इंडिया समिट हुआ था 2016 का, उसमें। सैलेंट फीचर्स अगर सागरमाला प्रोजेक्ट के देखें तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि सागरमाला प्रोजेक्ट जो होता है वो रिड्यूस करेगा लॉजिस्टिक कॉस्ट जो भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए लगता है। उसी के अलावा डोमेस्टिक ट्रेड जो है वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे से चलेगा। कम से कम इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट में बहुत अच्छा आपको एक तरह से रिजल्ट्स मिलेंगे। इसमें क्या करेंगे हम, तो जो भी कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट है जो डोमेस्टिक कार्गो को यहाँ से वहाँ ले जाया जाता है वो भी कम करने की यहाँ पे बात की जा रही है। उसी के साथ साथ हम कहेंगे कि जो भी mix lowering lowering logistic cost of bulk है, यानी जितनी भी आप चीज़ें लेके जाओगे बल्क में, जो कम्युनिटीज़ लेके जाएंगे उनकी भी कॉस्ट काफ़ी कम करने की कोशिश की जाएगी और आगे की जो इंडस्ट्रीज़ है वो कोस्ट के पास बनाने की यहाँ कोशिश करने की बात की जा रही है। तो एग्जिम जो होगा ये अच्छा करने की बात की जा रही है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट अच्छा करने की बात की जा रही है। दूसरा इसका अगर एम की हम बात करें तो वही है कि नई टेक्नोलॉजी, नए डेवलपमेंट करना रीजन्स में, और हम कहेंगे कि एक सोल्यूशन प्रोवाइड करना, यानी जैसे कि इंडस्ट्री बनाना या पोर्ट्स को अच्छे से कनेक्ट करना, तो जो भी है कनेक्टिविटी बहुत अच्छी करना या मॉडल स्प्लिट करना, यानी वही है कि सभी चीज़ों को अच्छे से मैनेज करते हुए हमें चलना होगा। तो मेन इकोनॉमिक सेंटर हमारा देश बन सकता है। रेल हमारे यहाँ अच्छी चलती है, इनलैंड वाटरवेज अच्छे से चलते हैं, कोस्ट अच्छे से बनानी है, रोड सर्विसेज अच्छे से बनानी है, तो सब चीज़ें अगर अच्छे से हमारी बन जाती हैं तो हमारा देश इकोनॉमिकली बहुत अच्छे से डेवलप हो सकता है। तो उसी के अलावा अगर कंपोनेंट्स की बात करें सागरमाला प्रोजेक्ट की, तो यहाँ पे पांच कंपोनेंट्स है। पहला है कि हमें मॉडर्नाइजेशन करना है पोर्ट का और नए पोर्ट्स का डेवलपमेंट भी करना है। पोर्ट की कनेक्टिविटी को हमें अच्छा करना है, उसे बढ़ाना है। पोर्ट को लिंक करना, इंडस्ट्रियलाइजेशन के जो भी इंडस्ट्रीज़ है वो पोर्ट के पास बनाना है और कोस्टल कम्युनिटी जो है उसका डेवलपमेंट करना है। जो भी कोस्ट के आसपास कम्युनिटी रहती है, जो कम्युनिटी जो है जो पोर्ट पे कहीं ना या कोस्ट पे कहीं ना कहीं डिपेंड है या को, कोस्ट के आसपास रहती है, उनका भी डेवलपमेंट करना है और कोस्टल शिपिंग और इनलैंड वाटरवेज को भी अच्छा करना है इंडिया में। बेनिफिट क्या होगा, अगर सब कुछ अच्छा हो गया तो जॉब क्रिएशन होगा, जो स्किल गैप्स है वो भी ठीक हो जाएगी पोर्ट्स में, यानी पोर्ट और मैरीटाइम सेक्टर में हम काफ़ी अच्छे से काम कर सकते हैं। तो शिपिंग इंडस्ट्री इन इंडिया, यहाँ से ये आपका टॉपिक मेनली हम वहाँ पे जा सकता है, ये प्रोजेक्ट जो है सागरमाला प्रोजेक्ट वो। तो सागरमाला प्रोजेक्ट न्यूज़ में रहा और इसका जो सोर्स था वो था पीआईबी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो। अगला जो हमें करंट अफेयर देखने मिल रहा है वो है इदाते कमीशन को लेके। तो ये इसका सिलेबस जाता है पॉलिटी में। Recently national human rights commission NHRC ने अपना इंपॉर्टेंस बताया कि जो रिकमेंडेशन इदाते कमीशन ने दिए थे वो रिकमेंडेशन जो है उसे एग्जीक्यूट करना चाहिए। एनएचआरसी जो होता है it organised an open house discussion इस पे हुए थे कि किस तरह से नोमैडिक, सेमी नोमैडिक या डी नोटिफाइड ट्राइब्स जो है इंडिया में, उन सबको, उन सब के लिए किस तरह से अच्छे से काम किए जा सकते हैं। तो इदाते कमीशन ने यहाँ पे उनके लिए कुछ रिपोर्ट दी थी। तो इदाते कमीशन देखते हैं क्या कहती थी। इदाते कमीशन जो एस्टेब्लिश की गई थी 2014 में की गई थी। इसको हेड जिन्होंने किया था वो भिक्खू राम जी इदाते थे, इसीलिए इसको इदाते कमीशन कहा जाता है। यहाँ पे यही है कि denotified nomadic and semi nomadic tribes D N Ts उस दिन भी न्यूज़ में थे, तो इन सब के लिए क्या करना चाहिए ये सब यहाँ सोचा गया था। तो मई 2018 में national commission for denotified nomadic and semi nomadic tribes जो है उसने अपनी रिपोर्ट जो होती है वो सबमिट कर दी और कमीशन जो होती है वो तीन साल के लिए टेम्प्रेरी टर्म के लिए बनाई गई थी और तीन साल के लिए वो वर्क करने वाली थी। तो उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो होती है वो सबमिट कर दी और ये कहा कि ये जो भी कम्युनिटीज़ है स्टेट वाइज अगर हम इनकी बात करें तो उनका डेवलपमेंट स्टेटस हमें स्टेट वाइज देखना पड़ेगा और उनको अपलिफ्ट करने के काफ़ी सारे तरीके हमें ढूंढ के निकालने पड़ेंगे। अब उन्होंने इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन इस पर क्या दिया है कि ये सब चीज़ें किस तरह से हो सकती है। तो रिपोर्ट जो होती है उसको denotified nomadic and semi nomadic tribes कहा जाता है।
तो ये पुअरेस्ट ऑफ the poor है, ये सबसे पहले आपको पता चलता है। सबसे मार्जिनलाइज्ड है और सबसे ज़्यादा डाउन ट्रोडन कम्युनिटी है, जिसको कई सारे सोशल स्टिग्मा झेलने पड़ते हैं, उनको काफ़ी एट्रोसिटी झेलनी पड़ती है, उन्हें लोग कुछ कुछ कहते हैं, उनको हर बार एक्सक्लूड कर दिया जाता है, उन्हें एक्सक्लूजन जैसी चीज़ें झेलनी पड़ती हैं। तो हम कहेंगे ये जो कमीशन होती है, इन्होंने रिकमेंडेशन दिए थे कि D notified nomadic and semi nomadic tribes जो हैं उनको अंडर एट्रोसिटी एक्ट हमें प्रोटेक्ट करना होगा। सबसे पहले एट्रोसिटी यानी किसी को आप उसके जाति को और ये सब चीज़ों को लेकर कुछ गलत नहीं बोल सकते, तो उनको भी इसमें प्रोटेक्शन देनी पड़ेगी। इदाते कमीशन ने रिकमेंड किया था कि कॉन्स्टिट्यूशन में भी अमेंडमेंट करना चाहिए जिससे N T, D N T, S N T जो होते हैं इनको थर्ड कैटेगरी करके ऐड कर दिया जाए after schedule caste and schedule tribes इस एक्ट में। उसी के अलावा जो भी इंडिविजुअल्स होते हैं जिनको आइडेंटिफाई नहीं किया जा रहा है एस सी, एस टी या ओ बी सी लिस्ट में, इनको भी कहीं ना कहीं ओबीसी कैटेगरी में देखा गया, तो हम कहेंगे कि उनको ओबीसी कैटेगरी में डाल देना चाहिए। तो इस तरह के लोगों को एटलीस्ट ओबीसी कैटेगरी में तो भी डालना चाहिए और परमानेंट कमीशन बनानी चाहिए इन लोगों के लिए भी, डीएनटी, एसएनटी और एनटी के लिए। उसी के अलावा यहाँ पे एक डिस्टिंक्ट डिपार्टमेंट है जो एड्रेस करेगा वेलफेयर के लिए, आ, वो बनाना चाहिए हमने डिस्टिंक्ट डिपार्टमेंट, एक अलग डिपार्टमेंट बनाना चाहिए जो स्पेशली ये कम्युनिटीज़ के लिए काम करेगा। और एक सर्वे करना चाहिए डीएनटी फैमिलीज़ का और उनका नंबर कितना है, उनका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से, ये भी यहाँ पे देखना चाहिए। तो एन टी, डी एन टी जो होते हैं या एस एन टी हम कहेंगे, ये काफ़ी मुश्किल में है और इनके लिए हमें कहीं ना कहीं वर्क करना ज़रूरी है। उसी के अलावा मेजर कमिटीज़ और कमीशंस जो इसके ऊपर काम की है वो है सबसे पहले क्राइम ट्राइब्स इंक्वायरी कमेटी 1947 की। उसके अलावा अनंत सन्या अनंत सयनम अय्यंगर कमेटी 1949 की, काका कालेलकर कमीशन जो है इसको फर्स्ट ओबीसी कमीशन भी कहा जाता है 1953 की, और बीपी मंडल कमीशन 1980 की। तो इसके ऊपर काफ़ी कमीशंस बिठाई गई है, बट इनको काफ़ी सारे रिजर्वेशंस या काफ़ी सारी प्रोविजंस इनके लिए वहाँ नहीं है जैसे अभी हमने देखे, और यहाँ पे देना चाहिए ऐसा कहा जाता है। तो ये जो करंट अफेयर था इसका सोर्स हमें मिलता है National Human Rights Commission, that is N H R C. अगले करंट अफेयर की तरफ बढ़ते हैं जो कि स्लॉथ बेयर्स को लेके। अगर यहाँ पे देखा गया तो एनवायरनमेंट और इकोलॉजी से ये आपको देखने मिलता है जो स्लॉथ बेयर है वो। और रिसेंटली रिपोर्ट ने बताया कि स्लॉथ बेयर जो होते हैं वो मोस्टली को एग्जिस्ट करते हैं peacefully with humans in Karnataka, यानी वो ह्यूमन के साथ आराम से पीसफुली रह सकते हैं, ये चीज़ें हमें पता चलती हैं। तो यहाँ पे हैबिटेट कनेक्टिविटी को अच्छा करना होगा, Human wild life interaction zones जो होते हैं उसको कम करना पड़ेगा ताकि ह्यूमन के ज़्यादा कांटेक्ट में ना आए, या फिर वेस्ट मैनेजमेंट जो है, लोग यहाँ पे जाके कचरा फेंके, ये करें, ये सब चीज़ों को हमें ठीक करना होगा और कॉन्फ्लिक्ट को हमें कहीं ना कहीं छुड़ाना होगा, ऐसे सर्वे कहता है। अब अब हम स्लॉथ बेयर्स के बारे में जान लेते हैं। About sloth bear. Sloth bear जो होते हैं इनका जो साइंटिफिक नेम है वो मेल्यूरसस यूरसाइनस करके हैं। उसके अलावा आपको ये बता दूं, इसका डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया, श्रीलंका और नॉर्थ नेपाल, सदर्न नेपाल में देखने मिलता है। इसकी पॉपुलेशन 90% जो है ग्लोबल स्लॉथ बेयर की पॉपुलेशन वो इंडिया में मिलती है। जितनी भी है उसमें से 90% तो इंडिया में मिलती है। ये कैसे जगह पे रहता है, इसका हैबिटेट क्या है? ड्राई और मॉइस्ट फॉरेस्ट में ये रहता है और कभी-कभी टॉल ग्रासलैंड के एरिया में भी आपको देखने मिलते हैं। जो बोल्डर्स जहाँ पे है, स्कैटर्ड श्रब्स है या फिर जहाँ पे ट्रीज़ है, जहाँ पे इनको शेल्टर मिलता है, वहाँ पे ये कहीं ना कहीं इनको मिलते हैं। इसका जो साइज़ है वो 5 से 6 फीट का है, यानी 1.5 से 2 मीटर्स तक इसका आपको साइज़ देखने मिलता है। इसका वेट 90 से 140 किलोग्राम होता है। फूड जो ये खाते हैं वो टर्माइट्स खाते हैं और एंट्स खाते हैं। और आपको ये भी बता दूं कि poor senses of sight, sight and hearing इनमें होता है। ये जल्दी अच्छे से देख नहीं पाते, अच्छे से चीज़ें सुन नहीं पाते, सेंस उनका अच्छे से काम नहीं करते, साइट वाला और हियरिंग वाला वो जल्दी समझ नहीं पाते, चीज़ों को जल्दी सुन नहीं पाते, बट इनका स्मेलिंग बहुत अच्छा आपको देखने मिलता है। तो स्लॉथ बेयर जो होते हैं उनके नॉस्ट्रल्स जो होते हैं ये कम्प्लीटली बंद किए जा सकते हैं, जिससे ये जो डस्ट आएगी या इंसेक्ट आएगी उससे ये लोग हम कहेंगे कि अपने आप का बचाव कर सकते हैं। जब वो टर्माइट्स के नेस्ट में या फिर बीहाइव्स के नेस्ट में जाते हैं तो उस वक्त उन पर डस्ट ना या बाकी इंसेक्ट ना आए, इसलिए उनके पास ये कैपेसिटी है कि वो अपने नाक के जो नॉस्ट्रिल्स होते हैं उसे बंद भी कर सकते हैं। अब इन्हें थ्रेट्स क्या क्या हैं? थ्रेट्स की अगर हम बात करें तो इनका हैबिटेट लॉस सबसे पहला, उनका घर तोड़ दिया जा रहा है, घर यानी उनका जंगल, जंगल काटना। दूसरा है पोचिंग, पोचिंग यानी हम कहेंगे हंटिंग, हंटिंग के साथ साथ उनके बॉडी पार्ट्स के लिए हंटिंग की जाती है, उसे बेचा जाता है। ह्यूमन एक्शंस यानी काफ़ी बार उनको कैप्चर किया जाता है परफॉर्मेंसेस के लिए, या फिर हम कहेंगे हंट किया जाता है क्योंकि उनका एग्रेसिव बिहेवियर है, या फिर वो क्रॉप को आके डिस्ट्रैक्ट, डिस्ट्रक्ट कर देते हैं खेतों में आके लोगों के, तो इसलिए उनको मार दिया जाता है। तो ये सब उनको काफ़ी थ्रेट्स है। इसके अलावा प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो I U C N list, red list में वो वल्नरेबल हैं, साइट्स के लिस्टिंग में वो अपेंडिक्स 1 में आते हैं और Indian wild life protection act 1972 में शेड्यूल 1 में आपको देखने मिलते हैं। तो ये एक और करंट अफेयर था जो कि स्लॉथ बेयर को लेके था और इसका सोर्स जो आपको देखने मिलता है वो है डाउन टू अर्थ। अगले करंट अफेयर की तरफ बढ़ते हैं और वो है कश्मीरी सैफ्रॉन को लेके, और इसका सिलेबस जाता है ज्योग्राफी में। रिसेंटली एक रिसेंट रिपोर्ट आई है कश्मीरी सैफ्रॉन पे, आ, उसको एक न्यू सिल्वर जो है वो कहा जाता है। अब यहाँ पे क्या हुआ है, सेलिंग now 3.25 lakhs पर केजी। अब इसका ये है, यानी जैसे चांदी के दाम होते हैं वैसे दामों में कश्मीरी सैफ्रॉन, हम जिसे केसर भी कहते हैं, ये बेचा जा रहा है। तो आफ्टर जो भी कश्मीर है ये कॉस्टलियर होते जा रहा है, प्रीशियस मेटल के आसपास जाते जा रहा है। तो कश्मीरी सैफ्रॉन है क्या, ये सबसे पहले जान लेते हैं। कश्मीरी सैफ्रॉन की बात करें तो इसका जो भी प्रोडक्शन है वो रेस्ट्रिक्ट किया गया था, सिर्फ लिमिटेड जोग्राफिकल एरिया में ही लगाया जा सकता है, जैसे कि जम्मू कश्मीर में।
पैम्पोर रीजन है इंडिया में, कॉमनली जिसे सैफरॉन बाउल ऑफ कश्मीर कहा जाता है, वो सबसे ज़्यादा वहाँ पे कश्मीर सैफरॉन का प्रोडक्शन होते हुए दिखता है। यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स यही है कश्मीरी सैफरॉन की कि वो काफ़ी लॉन्ग होता है, थिक होता है, उसके अलावा डीप रेड कलर होता है, उसका अरोमा भी काफ़ी अच्छा होता है, खुशबू, उसका फ्लेवर जो होता है वो बिटर होता है, कड़वा होता है, और केमिकल फ्री प्रोसेसिंग होती है उसकी, और काफ़ी उसमें क्रोसिन होता है, क्रोसिन कलरिंग स्ट्रेंथ जो होती है उस कारण होता है क्योंकि उसमें क्रोसिन होता है। और सैफ्रनल करके जो है ये उसका फ्लेवर है, और पिक्रोक्रोसिन जो होता है ये उसमें बिटरनेस डालता है। तो फ्लेवर डालने का काम सैफ्रनॉल करता है, क्रोसिन उसके स्ट्रेंथ कलर उसको बनाता है, और उसमें बिटरनेस जो डालता है वो है पिक्रोक्रोसिन। तो इंडिया में सैफरॉन कॉम्स जो है यानी सीड्स जो होते हैं कल्टीवेट किए जाते हैं जून से जुलाई के बीच में, और कुछ प्लेसेस में अक्टूबर से सितंबर के बीच में भी किए जाते हैं। फिर इसको फूल आना शुरू होता है, इसमें फिर फ्लावरिंग होना शुरू होता है, और इसको मेडिसिनल प्रॉपर्टी के लिए भी जाना जाता है। ऐसा कहा जाता है इसको खाने से आपका ब्लड प्रेशर भी कम हो जाता है। उसी के अलावा एनीमिया को भी ट्रीट कर सकते हैं, यानी जो भी एनीमिया के डिजीजेस है वो, हीमोग्लोबिन की कमी या फिर माइग्रेन्स जो है ये, इंसोमनिया, आपको नींद ना आना, ये सब चीज़ों के लिए भी काफ़ी यूज़फुल कहा जाता है। ये आपकी स्किन क्वालिटी भी अच्छी करता है, पिगमेंटेशन भी आपका ख़त्म करता है, या फिर हम कहेंगे कि स्पॉट्स जो होते हैं आपके स्किन पे वो भी वो ख़त्म कर सकता है, और ये आपको ट्रेडिशनल डिशेस में यूज़ होते हुए भी दिखता है। तो इस तरह से कश्मीरी सैफरॉन न्यूज़ में रहा है, और उसका जो सोर्स था वो था द हिंदू। तो न्यूज़ में इसलिए रहा क्योंकि उसके जो दाम है वो काफ़ी बढ़ते हुए हमें दिख रहे हैं। अगला जो करंट अफेयर देखने मिल रहा है वो है अबाउट हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया दरगाह। इसका सिलेबस जाता है आर्ट एंड कल्चर में। रिसेंटली फ्रेंच प्रेसिडेंट जो है इमैनुअल मैक्रॉन, वो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के दरगाह को विजिट किए दिल्ली में, इसलिए यह न्यूज़ में आ गया। तो एक बैंक्वेट होस्ट किया गया था प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के के द्वारा। तो मैक्रॉन जो होते हैं उन्होंने अपना ग्रेटिट्यूड बताया, वार्म welcome जो होते उसको एक्सटेंड किया। उन्होंने कहा कि हम लोग इंडिया और फ्रांस के रिलेशन काफ़ी लंबे समय तक अच्छी रखेंगे। अब यह हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के दरगाह में गए तो यहाँ पे होता क्या है, ये है क्या जान लेते हैं। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की जो दरगाह है वो दिल्ली के निज़ामुद्दीन वेस्ट एरिया में आपको देखने मिलता है। ये एक मुसलम होता है जो कि सूफ़ी सेंट निज़ामुद्दीन औलिया के लिए बनाया गया, जो जो जिनका समय था 1238 से 1325 के बीच में। सैयद मोहम्मद निज़ामुद्दीन औलिया जो है ये मोस्ट फेमस सूफ़ी सेंट्स में से एक है जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में रहे हैं। इनको हज़रत निज़ामुद्दीन या महबूब ए इलाही भी कहा जाता है, बिलव्ड ऑफ गॉड। उसी के अलावा ये सुन्नी मुस्लिम स्कॉलर थे, सूफ़ी सेंट थे, और ये एक तरह से चिश्ती जो ऑर्डर है, चिश्ती सिलसिला है, उसको बिलोंग करते थे सूफीज़म में। फोर्टीन सेंचुरी के वक्त, एडी के वक्त वो वहाँ पे रहते थे। सीई को आप एडी भी कह सकते हैं, कॉमन ईरा या फिर AD. It consist of square chamber होते हैं, अगर आप देखोगे उस दरगाह को तो, और उसमें वरांडा है, और हम कहेंगे आर्क ओपनिंग है उसकी, इस तरह की ओपनिंग है, आर्क ओपनिंग।
ये आपको कहीं ना कहीं देखने मिलती है। तो डोम जो होता है ये आपको डोम देखने मिलता है, उसके अलावा डोम पे आपको स्ट्राइप ऑफ ब्लैक मार्बल देखने मिलते हैं और लोटस क्रेसेटिंग आपको देखने मिलती है, उसके ऊपर का क्राउन जो है वो। और नॉर्थ साइड में जो है ये दरगाह के नॉर्थ साइड में आपको एक स्टेप वेल भी देखने मिलती है। तो इस तरह से हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का दरगाह है जो कि न्यूज़ में रहा और इसका सोर्स था द टाइम्स ऑफ इंडिया. उसके बाद जो हमें नेक्स्ट करंट अफेयर देखने मिलता है वो है डब्ल्यू टी ओ को लेकर, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, और इसका सिलेबस जाता है इकोनॉमी में। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ये व्यापार से रिलेटेड काम करता है, तो अलग-अलग देशों के बीच में जो व्यापार चल रहा है उसको कहीं ना कहीं ये हैंडल करने के काम करता है। ये रिसेंटली यूएस जो है तो उसने ब्लॉक कर दिया है फ्रेश प्रपोजल की एक डिस्प्यूट सेटलमेंट करना था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में, वो अब फिर से नहीं होगा, ये यूएस ने ब्लॉक कर दिया है। तो बैकग्राउंड क्या है कि seventy third occasion, seventy third time ये होता है जब प्रपोजल जो ग्वाटेमाला जो है एक सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है, उन्होंने एक प्रपोजल लाया था किसके बिहाफ में, 130 मेंबर्स के बिहाफ में कि भाई हम जजेस को जो सिलेक्ट कर रहे हैं वो हमारा कोई हाथ नहीं है। यूएस ब्लॉक करे किए जा रहा है अपॉइंटमेंट ऑफ न्यू जजेस टू डब्ल्यूटीओ 7 मेंबर अपीलेट कोर्ट। तो डब्ल्यूटीओ का एक कोर्ट है, जो भी डिस्प्यूट्स होते हैं ट्रेड रिलेटेड देशों में वो यहाँ पे चलाए जाते हैं डब्ल्यूटीओ के अपीलेट कोर्ट में, जहाँ पे 7 मेंबर्स होते हैं। ये 2017 से चल रहा है। तो जुडिशियल एक्टिविज्म वो कहता है कि भाई ये बीच-बीच में करते हैं, ये ट्रेड के बीच-बीच में आते हैं जजेस, तो हम इसके अपॉइंटमेंट में अभी रोक के रखेंगे। तो उन्होंने रोक के रखी है क्योंकि यूएस जो होता है वो खुले में व्यापार करना चाहता है और ये जजेस जब होते हैं तो ये काम नहीं कर पा रहा है यूएस, तो वो बीच-बीच में आ रहा है, ऐसा यूएस का दावा है। तो आगे हम बढ़ते हैं तो ये डब्ल्यूटीओ के बारे में हमें जानना होगा क्योंकि डब्ल्यूटीओ न्यूज़ में आ गया। तो अबाउट वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसको एस्टेब्लिश 1995 में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने मिलता है। इसमें टोटल 164 मेंबर्स है। इंडिया मेंबर है डब्ल्यूटीओ का, चाइना, अ, अ, जो है ये भी मेंबर है। और डब्ल्यूटीओ ऑपरेट करता है ग्लोबल सिस्टम, ट्रेड रूल्स को लेके वो काम करता है। पूरे वर्ल्ड में जो जो कंट्रीज़ के बीच में व्यापार चलते हैं उसको कहीं ना कहीं वो हैंडल करता है। डेवलपिंग कंट्री जो होती है उनको भी व्यापार अच्छे से चल सके इस पे ध्यान रखता है और अपने मेंबर्स के लिए नेगोशिएबल एग्रीमेंट भी करा के देता है कि व्यापार के कैसे एग्रीमेंट करेंगे और उनके जो प्रॉब्लम्स है ट्रेड के रिलेटेड उसे भी ठीक करके देता है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो इसको एस्टैब्लिश किया गया था मैराकेश एग्रीमेंट के चलते और इसको रेटिफाई किया गया था फिफ्टीन अप्रैल 1994 में। General agreement of tariff and trade चलता था पहले, जिसे हम गैट कहते हैं। गैट को सब्सटीट्यूट किया गया मैराकेश एग्रीमेंट में और गैट जो होता है ये सिर्फ सेट ऑफ रूल्स थे और एग्री मल्टीलैटरल एग्रीमेंट्स थे, इसमें कोई इंस्टीट्यूशन नहीं था। तो ये डब्ल्यूटीओ बना के हमने एक इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर रेडी किया और गैट जो है 1947 में इसको टर्मिनेट कर दिया गया और डब्ल्यूटीओ जो था उसे कंटिन्यू किया गया। फिर हम कहेंगे जो भी प्रोविजंस थे गैट के 1994 में वो यहाँ पे लाए जाते हैं और कहीं ना कहीं उसको ट्रेड को गवर्न करने के लिए उसे यूज़ किया जाता है। तो ये सिर्फ इकलौता एक ही ग्लोबल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो ट्रेड के रूल्स देखता है दो देशों के बीच के।
अब आपको ये बता दूं कि डब्ल्यूटीओ काम क्या करता है। सबसे पहले है कि जो रूल्स है उसको एस्टैब्लिश करना, इंटरनेशनल ट्रेड के लिए इन्फो एनफोर्स करना, ट्रेड रूल्स पे नेगोशिएशन करना, अगर दो देशों के बीच में कुछ झगड़े होते हैं तो उन पे नेगोशिएशंस करा के देना। डब्ल्यूटीओ जो होता है वो बाहर के कुछ एग्रीमेंट्स बनाता है, उसके ऊपर ध्यान रखता है। ओपन ट्रेड जो चलता है दो देशों के बीच में उसको मेंटेन करता है, डिस्प्यूट जो होते हैं उसको सेटल करता है और एक कोलैबोरेशन बना के देता है। इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस जो भी काम कर रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पे, उनके बीच में ये कोलैबोरेशन बना के उनसे अच्छे से काम करा के ले सकता है। उसी के साथ साथ ट्रेडिंग इंटरेस्ट जो है डेवलपिंग कंट्रीज़ के, उसकी भी देखभाल ये करता है। इस तरह से डब्ल्यूटीओ पूरे काम करता है। तो ये जो करंट अफेयर था इसका सोर्स था द इंडियन एक्सप्रेस. अब बारी है आज के एमसीक्यूज को सॉल्व करने की। तो पहला जो क्वेश्चन है उसमें आपको पेयर दी हुई है, यहाँ पे एक कॉलम है और यहाँ पे दूसरा कॉलम है, आपको देखना है दोनों कॉलम की तरफ। यहाँ लिखा है कोंडाना रैट, दूसरा ऑप्शन है हॉक डियर, थर्ड ऑप्शन है खराई कैमल। तो इधर आईयूसीएन स्टेटस है वल्नरेबल, लीस्ट कंसर्न और एंडेंजर्ड। यहाँ पे पेयर्स कौन से करेक्ट है ये आपको बताना है। सबसे पहला ऑप्शन है ओनली वन, दूसरा ओनली टू, तीसरा ऑल थ्री या फिर नन। आपको जो भी आपके ऑप्शन है वो कमेंट सेक्शन में लिखने हैं। दूसरा क्वेश्चन जो हमें देखने मिलता है वहाँ स्टेटमेंट दिए है दो। पहला स्टेटमेंट है W T was established following Marrakesh agreement which was ratified on April 15, 1994। दूसरा स्टेटमेंट है general agreement on tariff of trade, tariff and trade was substituted by Marrakesh agreement. को कितने ऑप्शंस यहाँ पे करेक्ट है और ये इसका सही एक्सप्लेनेशन है कि नहीं, ये ढूंढना है। पहला ऑप्शन कहता है दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, स्टेटमेंट टू करेक्ट एक्सप्लेनेशन है स्टेटमेंट वन का। दूसरा कहता है स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों करेक्ट है but statement two correct explanation नहीं है स्टेटमेंट वन का। तीसरा कहता है स्टेटमेंट वन करेक्ट है बट स्टेटमेंट टू इनकरेक्ट है। चौथा कहता है स्टेटमेंट वन करेक्ट इनकरेक्ट है बट स्टेटमेंट टू करेक्ट है। सही ऑप्शन जो आपको लग रहा है वो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ आते हैं। With reference to Hazrat Nizamuddin Auliya Dargah, आपको स्टेटमेंट्स देखने हैं कौन से करेक्ट है। पहला, इसको ट्वेल्थ सेंचुरी सीई में बनाया गया था। दूसरा, इसमें स्क्वायर चैम्बर है जिसमें वरांडा है। तीसरा, मौसलम जो होता है वो फेमस सूफी सेंट निज़ामुद्दीन औलिया के लिए बनाया गया है। इसमें करेक्ट ऑप्शन कितने आपको देखना है, two only, one two and three, two and three only और हम कहेंगे कि वन ओनली, ऐसा समझ के चलेंगे। तो ये है आपके आज के क्वेश्चंस जो एमसीक्यूज थे वो। तो अब बारी है पिछले बार पूछे हुए एमसीक्यूज के आंसर्स जानने की। तो 29 जनवरी के जो आंसर्स थे उसका क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर था ए, क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर था डी और क्वेश्चन नंबर थ्री का सही ऑप्शन था सी। तो ये रहे उस वक्त के current affairs के सही जवाब। सो इस तरह से हमारे आज के current affairs रहे। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक जरूर करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। ऐसा करने से आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते जाएंगे और आपके कोई भी वीडियो मिस नहीं होंगे। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक पेजेस को फॉलो और लाइक कर सकते हैं। Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन, ये मेरे फेसबुक पेजेस है। अगर आप मुझसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं इंस्टाग्राम के थ्रू, अगर आप मुझे कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं, डाउट पूछना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। Shreyas Badiye the peace lover, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। अगर आप मुझे मेल करना चाहें तो Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। उसी के अलावा आप मेरे अकेडमी के जो इंस्टाग्राम और फेसबुक के पेजेस है उन्हें फॉलो करके लाइक करके मुझे सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much for being here. Take care and have a very good day.